आज ही के दिन 1975 में महान शिक्षाविद और देश के दूसरे राश्ट्रपती भारत रत्न सर्वोपली राधा कृष्णन का देधन हुआ वेकादर्श शिक्षक और दार्शनिक के रूप में सभी के लिए प्रेरणा दायक हैं उनके जन्मदिन को देश में शिक्षक दीवस के रूपे मनाया जाता है आज ही के दिन सन 1964 में जेरी मौक अकेले हवाई जहाज के जरिये दुनिया का चक्कर लगाने वाली पहली महिला बनी उनकी ये यात्रा 19 मार्च को कोलंबस से शुरू हुई थी 1982 में आज ही के दिन कनेडा में नया सम्विधान लागू हुआ ये कानून 1867 के ब्रिटिश अमेरिका एक्ट को हटा कर लागू किया गया पियरे टूडो ने कनेडा के सम्विधान में अधिकारों और स्वतंतरता के चार्टर को जोड़ा हलाकि क्यूबिक ने 1982 के सम्विधान पर हस्ताक्षर नहीं किया था आज ही के दिन 1986 में नीदरलेंड और सिसली के बीच शांती संधी होने के कारण 335 वर्षों तक युद्ध की बनी इस्थती समाप्थ हुई 1651 में शुरू हुई युद्ध की इस्थती के दोरान नहिंसा की कोई खटना हुई और नहीं एक भी गोली चली यही वज़े है कि इस युद्ध को विश्व इतिहास का सबसे लंबा और सबसे शांती में युद्ध माना जाता है